हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ basic information doctor Ram Manohar Lohia Awadh विश्वविद्यालय बीएड से संबंधित। यानी कि ये वीडियो खास तौर पे उन बच्चों के लिए होने वाला है जिन बच्चों ने अभी नया एडमिशन लिया है और वो ये जानना चाहते हैं कि राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय में बीएड के पैटर्न जैसे admission, exam pattern, subjects, practicals, files, इसके बारे में बेसिक जानकारी दी जाएगी। जिन बच्चों ने नया एडमिशन लिया है उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है। पहले मैं एक बात बता दूँ कि जिन भी बच्चों को कॉलेज अलॉटमेंट हो चुका है, जिन भी बच्चों ने अवध विश्वविद्यालय से बीएड के लिए एडमिशन ले लिया है, आप सबको पहले तो मोस्ट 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 welcome कि आपने यहाँ पे एडमिशन लिया। ठीक है दोस्तों, एक बात ध्यान से आप समझ जाइए कि आपका ये जो डिसीजन था बीएड में एडमिशन लेने का, ये आपका बेस्ट डिसीजन था। देखिए, बीएड एक ऐसा प्रोफेशनल कोर्स है जो आपको बहुत करोड़पति तो नहीं बना देगा, लेकिन हाँ याद रखिए, अगर आप शिक्षा से जुड़े रहेंगे, एजुकेशन से जुड़े रहेंगे, तो आप कभी भूखे पेट नहीं सोएंगे। आपको ज़रूर आपकी जीविका का ये साधन बन सकता है, लेकिन हाँ उसके लिए आपको शिक्षा से, एजुकेशन से, अपनी किताबों से जुड़े रहना पड़ेगा। तो आप सबको कॉन्ग्रेचुलेशंस कि आपने शिक्षक बनने की ओर अग्रसित होने के लिए आपका जो प्रथम स्टेप है बीएड में एडमिशन लेना, आप उसमें एडमिशन ले चुके हैं। तो very very congratulation to all of you those who have got admission in BEd. तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं कि अवध विश्वविद्यालय में बीएड से संबंधित कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जो हर एक न्यू कमर्स, न्यू स्टूडेंट को बीएड में एडमिशन लेने से पहले या लेने के तुरंत बाद इस जानकारी को जान लेना चाहिए। तो सबसे पहले जानकारी मैं आपको बता दूं कि अवध विश्वविद्यालय के कैंपस के अंदर कैंपस के अंदर बीएड नहीं होता। बीएड के जो भी एडमिशन्स होंगे वो कैंपस से एफिलिएटेड जो कॉलेजेस हैं उस कॉलेज में आपका नामांकन होगा। अब कुछ सवाल ये होता है, मोस्टली बच्चे सवाल करते हैं कि अवध कैंपस में एडमिशन कैसे होता है, एंट्रेंस के थ्रू होता है या फिर कितने रैंक लेने पे होता है। नहीं दोस्तों, कैंपस के अंदर बीएड नहीं होता। कैंपस अवध विश्वविद्यालय से जो एफिलिएटेड जो कॉलेज हैं, उनसे जुड़े हुए जो कॉलेज हैं, वहाँ पे बीएड का एडमिशन होता है और वहाँ पे बीएड के क्लासेस चलते हैं। दूसरी बात दोस्तों, दो साल का बीएड कोर्स होता है और यहाँ पे सेमेस्टर एग्ज़ाम्स नहीं होते, ईयरली एग्ज़ाम होते हैं। फर्स्ट ईयर में एक एग्ज़ाम और सेकेंड ईयर में एक एग्ज़ाम। ठीक है, तो ये हो गई दोस्तों एडमिशन और कैंपस के बारे में। अब थोड़ी सी बेसिक नॉलेज ले लीजिए आप अपने सब्जेक्ट्स के बारे में कि सब्जेक्ट्स कौन-कौन से आपको पढ़ने हैं। तो दोस्तों आपको टोटल पाँच सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं बीएड फर्स्ट ईयर में और तीन सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं बीएड सेकेंड ईयर में। ओके, तो पहले बात करते हैं बीएड फर्स्ट ईयर के सब्जेक्ट्स के बारे में। तो बीएड फर्स्ट ईयर में आपके जो पाँच सब्जेक्ट्स हैं उन पाँच सब्जेक्ट्स में तीन सब्जेक्ट्स कॉमन होंगे और दो सब्जेक्ट ऑप्शनल होंगे। ओके, आइए सीधे चलते हैं कि सब्जेक्ट कौन-कौन से आपको पढ़ने हैं।
तो दोस्तों जो कॉमन सब्जेक्ट्स हैं आप सभी बच्चों के लिए, चाहे आपने B A, B S C, B com, B pharma, M A, M S C, M B A, M tech, B tech, जो कुछ भी आपका ग्रेजुएशन रहा हो, जिस भी बेस पे आपने एडमिशन लिया हो, ये तीन सब्जेक्ट्स आप सभी के कॉमन हैं। वो सब्जेक्ट क्या क्या है दोस्तों? ज्ञान एवं पाठ्यक्रम, अंग्रेजी में बात करें तो नॉलेज एंड करिकुलम। दूसरा अधिगम एवं विकास का मनोविज्ञान, इंग्लिश में बात करें तो psychology of learning and development. और तीसरी सब्जेक्ट्स शैक्षिक तकनीकी एवं आईसीटी, इंग्लिश में हमारे, अ, कैंपस में इसको एजुकेशनल टेक्नोलॉजी एंड आईसीटी कहा जाता है। आईसीटी इसका मतलब होता है इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। तो तीसरा जो आपका सब्जेक्ट है शैक्षिक तकनीकी एवं सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी, educational technology and ICT, information communication technology. तो ये तीन सब्जेक्ट्स आपके कॉमन हैं, आपको ये बीएड फर्स्ट ईयर में पढ़ना है। और अब बात कर लेते हैं सेकेंड ऑप्शनल सब्जेक्ट्स की कि वो दो ऑप्शनल सब्जेक्ट्स कौन-कौन से हैं और आपको क्या पढ़ना है। तो दोस्तों ऑप्शनल सब्जेक्ट्स आपको दो चूज़ करने हैं, उसके लिए आपको यूनिवर्सिटी टोटल तेरह सब्जेक्ट्स प्रोवाइड कराती है। मतलब इन तेरह सब्जेक्ट्स में से आप कोई दो सब्जेक्ट चूज़ करेंगे जो आपके स्ट्रीम पे डिपेंड करता है, जो कि आपके ब्रांच पे डिपेंड करता है कि आप कौन से साइड से बीएड करना चाहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे जो नंबर्स ऑफ तेरह पहले सब्जेक्ट्स क्या है देख लीजिए। मेथड ऑफ टीचिंग हिंदी, देखिए एक चीज़ मैं आपको कंफर्म कर दूं कि बीएड में आपने ग्रेजुएशन कर लिया है तो अब आपको हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, संस्कृत ये सब नहीं पढ़ना है। अब आपको ये पढ़ना है कि मेथड ऑफ टीचिंग, मतलब आपको हिंदी कैसे पढ़ाना है, ये चीज़ें पढ़नी है। क्योंकि अब आप शिक्षक बनने जा रहे हैं, आप बीएड कर रहे हैं, तो आपको हिंदी नहीं पढ़ना, आपको पढ़ना है मेथड ऑफ टीचिंग हिंदी, ठीक है। दूसरा पढ़ना है method of teaching English, method of teaching Urdu, method of teaching Sanskrit, method of teaching mathematics, method of teaching physical science, method of teaching biological science, method of teaching home science, method of teaching civics, method of teaching history, method of teaching geography, method of teaching commerce, method of teaching economics. आपको मेथड ऑफ टीचिंग्स पढ़ने हैं इन सारे सब्जेक्ट्स के, इनमें से कोई दो आप चूज़ करेंगे। अब ये कन्फ्यूज़न और एक सवाल रहता है कि सर मेरा ग्रेजुएशन ये ब्रांच से है, मैंने ऐसे ग्रेजुएशन किया, मेरे सब्जेक्ट्स के कॉम्बिनेशन क्या हो गए। देखिए वन बाय वन बात कर लेते हैं। अगर आपने मैथ से ग्रेजुएशन किया है, मैथ से यानी कि आपने मैथ से बीएससी किया हुआ है, ठीक है दोस्तों, या फिर आपने बीटेक किया हुआ है, या फिर मैथ से कुछ लोग बीए भी करते हैं, तो अगर आपने मैथ से किया है तो आपके दो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होंगे, method of teaching mathematics, method of teaching physical science. अब कुछ बच्चे ये कहते हैं कि सर मेरे ग्रेजुएशन में फर्स्ट ईयर में तो मैथ था, लेकिन सेकेंड ईयर में मेरा फिजिक्स प्लस केमिस्ट्री था। तो मेरे भाई आपको इसमें पूरे में कहीं केमिस्ट्री नहीं दिखेगा। तो अगर आपका फर्स्ट ईयर में मैथ और लास्ट ईयर में फिजिक्स और केमिस्ट्री था, फिर भी आपके जो दो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बनेंगे वो फिजिक्स और मैथ ही बनेंगे, केमिस्ट्री इसमें नहीं है। दूसरी बात कर लेते हैं बायोलॉजी वालों की, जिन्होंने बायो से बीएससी या बी फार्मा किया है, उनके जो दो सब्जेक्ट्स कॉम्बिनेशन बनेंगे वो बनेंगे बायोलॉजिकल साइंस और फिजिकल साइंस। ठीक है दोस्तों, आपकी ये दो सब्जेक्ट्स बनेंगे। कुछ बच्चों की शिकायत वही होती है कि सर मेरा बायो प्लस केमिस्ट्री है, अब मेरा सब्जेक्ट क्या होगा। मेरे भाई मेरी बहन, आपके बायो प्लस केमिस्ट्री वालों का भी जो दो सब्जेक्ट होगा वो बायो प्लस फिजिकल साइंस होगा, केमिस्ट्री यहाँ पे नहीं है। उम्मीद है आपको चीज़ें समझ में आए, कंफ्यूज नहीं होना आपको। आपका बायो से है ग्रेजुएशन, आपके बायोलॉजी है तो आपका ये ही दोनों होगा, आपका मैथ है तब भी आपका मैथमेटिक्स और फिजिकल साइंस होगा। समझ में आ गई बात, क्लियर कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं कॉमर्स वालों की, जिन्होंने बी कॉम किया है या फिर एम बी ए करके बी एड कर रहे हैं अवध विश्वविद्यालय से। तो दोस्तों आपके जो दो सब्जेक्ट्स बनेंगे वो बनेंगे इकोनॉमिक्स और कॉमर्स। आपकी ये method of teaching commerce, method of teaching economics, ये दोनों आपके सब्जेक्ट्स कॉम्बिनेशन बनते हैं। अगर इसी तरह बात कर लेते हैं कि किसी अब आपके ग्रेजुएशन में आपने इंग्लिश से किया है प्लस जियोग्राफी से किया है तो आपकी इंग्लिश प्लस जियोग्राफी। अगर आपने इंग्लिश से किया है और हिस्ट्री से किया है तो इंग्लिश प्लस हिस्ट्री। तो इस दोनों में से आपके जो भी ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट्स कॉमन्स मैच होते हो, आपके वो दोनों सब्जेक्ट्स कॉम्बिनेशन बन जाएंगे। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही अगर कोई समस्या आती है आप कमेंट में पूछिए, हम वहाँ पे बेहतर आपको रिप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो ये तेरह सब्जेक्ट्स में से कोई दो आपका सब्जेक्ट्स कॉम्बिनेशन बनेगा। अब बात कर लेते हैं कि तो दोस्तों अब बात करेंगे एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक अहम जानकारी दे दूं कि अगर आप अवध विश्वविद्यालय से बीएड कर रहे हैं तो प्लीज़ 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 आप अपना यूआईएन रजिस्ट्रेशन ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि जब एग्ज़ामिनेशन फॉर्म भरा जाता है तो बग़ैर इसके आप फॉर्म नहीं भर पाएंगे। आपसे मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप यूआईएन फॉर्म भर लीजिएगा। अभी देखिए, अभी अक्टूबर महीना स्टार्टिंग है, मतलब ये वीडियो मैं बना रहा हूँ अक्टूबर महीने की स्टार्टिंग में, तो आप यहाँ देख सकते हैं step pre registration for UIN 2021। तो अभी यहाँ पे बीएड का यूआईएन रजिस्ट्रेशन नहीं हो रहा है, लेकिन जैसे ही रजिस्ट्रेशन होगा आपको चैनल पे अपडेट कर दिया जाएगा। आप अपना यूआईएन रजिस्ट्रेशन करा लीजिएगा। और मान लीजिए रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुका है और अभी तक आप नहीं कराए हैं, तो ये याद रखिए कि आप बहुत बड़े गलती कर चुके हैं। आपको यूआईएन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है दोस्तों।
एडमिशन होने के बाद आपको यू आई एन कंपलसरी दोस्तों रजिस्ट्रेशन कर लेना है। ठीक है दोस्तों, जैसे लिंक एक्टिव होता है आपको चैनल पर अपडेट कर दिया जाएगा। यू आई एन रजिस्ट्रेशन आप ज़रूर करा लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में। तो एग्ज़ाम पैटर्न समझने से पहले आपको थोड़ा सा फाइल के बारे में बता दूं कि बीएड फर्स्ट ईयर में आपको टोटल नौ फाइल लिखने हैं। देखिए, कुछ ये डिपेंड करता है आपके महाविद्यालय पे, आपके कॉलेज पे। कुछ कॉलेजेस बारह फाइल, कुछ कॉलेजेस तेरह फाइल, कुछ कॉलेजेस आठ फाइल, तो कुछ कॉलेजेस दस फाइल भी लिखवाते हैं। तो नंबर चेंज हो सकता है, लेकिन हाँ, ये जो नौ फाइल है वो मोस्टली एंड मोस्टली कॉलेजेस में लिखाया जाता है। इसे फाइल में कौन से फाइल्स होते हैं? सबसे पहले तो आपके तीन फाइल कॉमन होंगे, ज्ञान एवं पाठ्यक्रम, अधिगम एवं विकास का मनोविज्ञान, शैक्षिक तकनीकी, ये जो तीनों आपके कॉमन सब्जेक्ट्स हैं। उसके अलावा जो दो सब्जेक्ट्स हैं आपके ऑप्शनल, उसके आधार पे दो फाइल लिखने हैं, शिक्षण विषय प्रथम, शिक्षण विषय द्वितीय। उसके बाद आपको यो, व्यक्ति योग एवं व्यक्ति विकास एवं योग, योग के ऊपर आपको एक फाइल लिखना है कि योग से कैसे आपका शरीर स्वस्थ रहता है और इसके बारे में व्याख्या करना है। उसके बाद शिक्षा में सांस्कृतिक गतिविधियाँ, मतलब एक्टिविटीज़, कल्चरल एक्टिविटीज़ का क्या एडवांटेजेस हैं, इसके बारे में लिखना है। और एक समीक्षा आख्या, और एक लास्ट में आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट लेसन प्लान बनाना होता है। ये माइक्रो टीचिंग आप जब कॉलेजेस में करेंगे तो लेसन प्लान आपको बनाना होता है आपके जो दो ऑप्शनल सब्जेक्ट्स हैं उसके आधार पर। माइक्रो टीचिंग क्या होती है ये दूसरे वीडियो में एक्सप्लेन करके बताया जाएगा। तो बस इतना याद रखिए कि कम से कम आपको नौ फाइल लिखने होंगे बीएड फर्स्ट ईयर में। अब ये फाइल पे कितने नंबर मिलते हैं ये थोड़ा आपको बहुत ध्यान से समझना पड़ेगा। ये देखिए, मैं एक सिस्टर का रिज़ल्ट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। आपके टोटल पाँच subjects, subjects one two three four and five. इसमें हम बात करेंगे कितने नंबर्स के क्वेश्चन, सॉरी कितने नंबर्स के टोटल एग्जाम्स होते हैं। तो देखिए, पांच सब्जेक्ट्स आपके टोटल अस्सी नंबर का रिटर्न पेपर होता है। एक पेपर कितने का दोस्तों? अस्सी नंबर का। आपके फाइनल में जब आपका सेंटर जाएगा तो अस्सी नंबर का आपका रिटर्न एग्ज़ाम होगा, ओके। और बीस नंबर आपको कॉलेज से मिलेगा, वो आप डिपेंड करता है आपका अटेंडेंस कैसा है, आपके असाइनमेंट्स कैसे हैं, आपने क्लास कैसे रेगुलर्स किया है, आपका बिहेवियर कैसा है। तो ये बीस नंबर इंटरनल आपको मिलेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं इस बच्ची का ये था एक्सटर्नल मार्क्स जो इनको मिले हैं 80 में, और ये था इंटरनल मार्क्स जो इनको कॉलेज से मिला है 20 नंबर में। ये हैं इनके टोटल मार्क्स। तो यानी कि 80 नंबर का एक्सटर्नल पेपर और प्लस 20 नंबर का आपको कॉलेज से मिलेगा, यानी कि 100 नंबर, टोटल 500 नंबर का आपका थियरी होता है। ठीक है दोस्तों, थियरी मतलब आपके एग्ज़ाम्स होंगे।
बात करते हैं प्रैक्टिकल्स एक्टिविटीज़ के कितने के होते हैं। तो फिर प्रैक्टिकल में आपको डेढ़ सौ नंबर का प्रैक्टिकल आपके कॉलेज में यूनिवर्सिटी के तरफ से एक प्रोफेसर आएंगे, वो आपसे वाइवा लेंगे, आपका फ़ाइल चेक करेंगे, उस आधार पे आपको डेढ़ सौ नंबर में से नंबर आपको देंगे और पचास नंबर आपके इंटरनल टीचर आपका वाइवा लेंगे, वो आपके फ़ाइल चेक करेंगे, तो पचास नंबर इंटरनल। इसमें भी आपको डेढ़ सौ नंबर एक्सटर्नल जो प्रोफेसर आएंगे वो और पचास नंबर आपके इंटरनल आपके महाविद्यालय के टीचर आपको देंगे, यानी कि दो सौ नंबर का आपका प्रैक्टिकल होता है। यानी कि टोटल आपके फर्स्ट ईयर में सात सौ मार्क्स के होते हैं। सात सौ मार्क्स में पाँच सौ मार्क्स आपके थियरी के और दो सौ मार्क्स आपके प्रैक्टिकल के। तो दोस्तों अब इन पांच सब्जेक्ट्स में से एग्ज़ाम्स पैटर्न में अब एक्सटर्नल में पेपर कैसे होता है, उसमें लॉन्ग आंसर कितने, शॉर्ट आंसर कितने होते हैं और कैसे कितने घंटे का पेपर्स होता है, क्या होता है, ये दूसरी सब्जेक्ट्स है, तो इसको हम अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे। पेपर को विस्तृत रूप से जानेंगे कि कितने मार्क्स के उसमें लॉन्ग आंसर, कितने शॉर्ट आंसर, कितने घंटे का पेपर, वो दूसरी चीज़ें हो गई दोस्तों। तो इस वीडियो में हमने डिस्कशन किया कि कैंपस के अंदर एडमिशन्स नहीं होते, एफिलिएटेड कॉलेजेस में होते हैं, सब्जेक्ट्स के बारे में हमने बात करी, प्रैक्टिकल्स के बारे में बात करी, फाइल्स के बारे में बात करी, नंबर सिस्टम्स के बारे में बात करी, एग्जाम्स पैटर्न्स के बारे में बात करी। तो दोस्तों जो भी चीज़ें अभी रह गई हैं वो नेक्स्ट वीडियो में बताई जाएगी। और आप अगर कोई जानकारी देना चाहते हैं या कोई और जानकारी जानना चाहते हैं, कमेंट में आप बताइएगा, आपकी पूरी वहाँ से सहायता की जाएगी। एक बार फिर से मैं दोस्तों कॉन्ग्रेचुलेशन देना चाहता हूँ आप सभी बच्चों को जिन्होंने एडमिशन ले लिया है बीएड में इस वर्ष। तो दोस्तों जुड़े रहिए चैनल से, आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। अभी तो आपका एडमिशन हुआ है, प्रैक्टिकल्स के कब के डेट आते हैं, प्रैक्टिकल बनाना कैसे है, वाइबा कैसे होता है, फाइल्स में क्या लिखना है और कैसे लिखना है, हर एक चीज़ आपको पीडीएफ फॉर्म में अवेलेबल करा दिया जाएगा। दोस्तों उम्मीद है ये जानकारी बहुत हेल्पफुल थी, आपको समझ में आ गई होगी। और अगर समझ में नहीं आई, दिक्कत अगर कुछ चीज़ें आ रही हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में फीडबैक दीजिए, मैं इसे सुधार करके फिर से उस चीज़ को आपको समझा दूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। मुझे खुशी होगी अगर आप सब्सक्राइब करके इस चैनल से जुड़ जाते हैं तो। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, मिलते हैं कमेंट बॉक्स में। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।